हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Technical Guideline में। अगर आप ऑनलाइन tatkal ticket book karna chahte hain तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल हो सकता है। इस video me aap जानेंगे कि कैसे आप IRCTC में master list bana sakte hain और master list को use करके बहुत ही कम समय में tatkal ticket kaise book kar sakte hain। तो video को बिना स्किप किए ध्यान से देखते रहिए। Tatkal ticket book करते समय सबसे ज़्यादा समय लगता है पैसेंजर डिटेल्स फिल करने में। अगर आप master list बना लेते हैं तो आपको पैसेंजर डिटेल्स फिल करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बस आप master list को ओपन करेंगे और वहाँ से आप वन क्लिक में पैसेंजर डिटेल्स को ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए आप अपने mobile फ़ोन पे IRCTC rail connect app install कर लीजिएगा और इसमें लॉगिन कर लीजिएगा। अगर IRCTC का अकाउंट आप क्रिएट नहीं किए हैं तो इसके लिए मैंने एक video बनाया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लिंक पर क्लिक करके video को देख सकते हैं। और अगर आपका IRCTC User id और Password आप भूल गए हैं तो इसके बारे में भी मैंने video बना दिया है, आप उस video को भी देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। IRCTC में लॉगिन करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट, अकाउंट पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर देखिए थर्ड वाला जो ऑप्शन है माय Master List, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद ऊपर में देखिए ऐड पैसेंजर का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे आपको पैसेंजर डिटेल्स फिल करना है। सबसे पहले पैसेंजर टाइप सिलेक्ट कीजिएगा, नॉर्मल या फिर पर्सन विथ डिसेबिलिटी, और थर्ड है जर्नलिस्ट। इसके बाद यहाँ पे नाम आपको टाइप करना है और डेट ऑफ बर्थ, इसके नीचे जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और अगर आप बर्थ प्रेफरेंस डालना चाहते हैं तो यहाँ पे बर्थ प्रेफरेंस डाल दीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे है मील प्रेफरेंस, यहाँ पे आप मील प्रेफरेंस दे दीजिएगा, veg non veg no food, मैं यहाँ पे नो फूड रहने देता हूँ। और नीचे है आईडी कार्ड टाइप, ये आप सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर इसे छोड़ भी सकते हैं। तो इस तरह से ये डिटेल्स आप फिल करके नीचे ऐड पैसेंजर पर क्लिक कीजिएगा तो आपका पैसेंजर डिटेल्स यहाँ पे ऐड हो जाएगा। बारी-बारी से आप इसमें पैसेंजर डिटेल्स को फिल कर लीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे एक पैसेंजर डिटेल्स फिल किया हूँ। चलिए मैं फटाफट दो तीन पैसेंजर डिटेल्स फिल कर लेता हूँ, इसके बाद आपको बताता हूँ कि आप इसका Use कैसे करेंगे। तो मैंने यहाँ पे पैसेंजर डिटेल्स फिल कर दिया है। अभी यहाँ पे मैं होम में आ जाता हूँ और टिकट बुक करने के लिए यहाँ पे ट्रेन वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको टैप करना है। फिर बुक टिकट पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ से जर्नी डिटेल्स आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और सर्च कीजिएगा।
अब यहाँ से मैं कोई भी एक ट्रेन सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जो भी डेट में आप टिकट बुक करेंगे वो डेट सेलेक्ट कीजिएगा और नीचे देखिए पैसेंजर डिटेल्स का एक ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए पैसेंजर लिस्ट ऑटोमेटिकली आ जाएगा, आपको बस इस बॉक्स पे टिक करना है। आप जो भी पैसेंजर इसमें से ऐड करना चाहते हैं आप उस पर टिक कर लीजिएगा और नीचे सिलेक्ट पैसेंजर पर क्लिक कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे पैसेंजर डिटेल्स ऑटोमेटिकली फिल हो चुका है, मुझे यहाँ पे मैनुअली फिल करने का ज़रूरत नहीं पड़ा। जब आप tatkal ticket book करेंगे तो ऐसे ही ऑटोमेटिकली सिंगल क्लिक पे पैसेंजर डिटेल्स फिल हो जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत समय बचेगा। इस तरह से आप बहुत ही कम समय में tatkal ticket book कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। स्क्रीन पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस का लिंक दिख रहा होगा, आप जस्ट क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं और चैनल लोगो पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे ही एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।